नमस्कार दोस्तों, मैं अश्विनी पांडे, स्वागत है आप सबका एक नई वीडियो में। नाउ बहुत ज़्यादा इंडिया में आजकल स्पेस की बात हो रही है। आज समझते हैं कि black hole क्या होता है और कैसे काम करता है, कितने प्रकार के black hole होते हैं, अगर वहाँ इंसान चला जाए तो क्या होगा और black hole को हम कैसे देख सकते हैं। ब्रीफली समझेंगे दो तीन मिनट के अंदर ही। देखो, black hole जो है वो ब्रह्मांड का ऐसा पिंड है या ऐसा ग्रह है जो सब कुछ अपनी तरफ खींच लेता है और कुछ भी बैक नहीं करता, यानी सब कुछ खा जाता है। क्यों? क्योंकि वो एक मृत्यु तारा है या अपने मृत्यु के कागार पे कोई तारा होता है तो अपने आप में वो black hole बन जाता है। जो उसका सेंटर होता है वहाँ पे इतनी ज़्यादा ग्रेविटी हावी हो जाती है कि कोई भी चीज़ वो अपने तरफ खींच लेता है। फॉर द एग्जांपल के लिए अगर उसमें बहुत बड़ी रोशनी भी मारी जाए, कोई टॉर्च भी मारा जाए तो वो टॉर्च वहाँ काम नहीं करेगा, क्योंकि लाइट होगी वो अपने आप में ऑब्जर्व कर लेगा और रिफ्लेक्ट करेगा ही नहीं, तो आपको पता भी नहीं चलेगा कि यहाँ पे black hole है। लेकिन इतना नज़दीक जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, उससे पहले ही आपको सब कुछ पता चल जाएगा, क्योंकि जो उसकी ग्रेविटियल फोर्स होगी वो आपको बहुत स्पीड में अपनी तरफ खींचेगी। अब देखो इस पर विज्ञान क्या कहता है इसके बारे में समझते हैं। तो प्रेजेंट टाइम में अगर देखा जाए कि पृथ्वी के सबसे नज़दीक कौन सा black hole है तो उसका नाम है एक्स वन। ये हमसे केवल छः हज़ार प्रकाश वर्ष की दूरी पर है। वो black hole तीन प्रकार के होते हैं, एक होता है सुपर मैसिव black hole, एक होता है इंटरमीडिएट black hole और एक होता है मास black hole. तो सुपर मैसिव black hole होता है यह चार छह black hole को मिलाकर बनता है, तो ये ज़्यादा पावरफुल होता है। जो हमारे पृथ्वी के सबसे ज़्यादा नज़दीक है वो भी 6000 प्रकाश वर्ष की दूरी पे है और 19 किलोमीटर चौड़ा है। सिंगन्स एक्स वन बोलते हैं। दूसरी बात क्या है कि अगर कोई black hole को देखना चाहता है तो पहली बात तो नंगी आंखों से नहीं देखा जा सकता नॉर्मली, और दूसरी बात यह कि नॉर्मल टेलीस्कोप से भी नहीं देखा जा सकता है। इसके लिए या तो रेडियो टेलीस्कोप होना चाहिए या ग्रेविटेशनल वेव डिटेक्टर होना चाहिए, उसी से देखा जा सकता है। जो सेडलर मास black hole होता है वो सबसे छोटा होता है, लेकिन सूर्य से तब भी ये दो चार दस गुना सौ गुना भी बड़ा हो सकता है। देखो इतना ज़्यादा जल्दी अपनी तरफ चीज़ों को खींचता है कि जो रोशनी की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक तरंगें होती हैं वो भी बाहर नहीं आ सकती। इस वजह से जैसे ये हमसे हजारों प्रकाश वर्ष की दूरी पर रहेगा उसके बावजूद भी इसका पता हमें चल जाएगा और ये अपनी तरफ हमें खींचना शुरू कर देगा। एक तरफ हम खींचते हुए चले जाएंगे और उसके बाद क्या होगा कि शरीर जो है वो लंबा होना शुरू हो जाएगा, यानी जो भाग black hole की साइड में होगा वो अपनी तरफ ज़्यादा खींचता रहेगा। इससे क्या होगा कि पहले तो इमीडिएटली मृत्यु हो जाएगी उस व्यक्ति की, उसके बाद में उसके शरीर के टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे और वो टुकड़े भी चारों तरफ उसमें घूमते रहेंगे, जिसको होरिजाइन बोलते हैं। जब वो बॉडी उसकी होरिजाइन में चली जाएगी उसके बाद में वो चारों तरफ उसके टुकड़े घूमते रहेंगे और जाके उसके कोर भाग में जब तक बैठ नहीं जाएंगे तब तक वो ऐसी ही प्रक्रिया में चारों तरफ घूमते रहेंगे। इसको कहते हैं स्पोगोटिफिकेशन, यानी स्पोगटी की तरह लंबा खिंचता हुआ आदमी चला जाएगा। देखो एक वैज्ञानिक है एस्ट्रोनॉमर डॉक्टर एड ब्लूमर, ठीक है, उन्होंने अपनी किताब में इसके बारे में लिखा है कि जैसे ही हम इवेंट होराइजन में प्रवेश कर जाते हैं वापस लौट सकने की संभावना खत्म हो जाती है। इसके बाद कुछ सेकंड से लेकर कुछ मिनट के भीतर सब कुछ घट जाता है। जैसे गुरुत्वाकर्षण से शरीर तेजी से लंबा होने लगता है और तब तक खींचेगा जब तक कि टुकड़े टुकड़े ना हो जाएं। इसके बाद भी फोर्स अपना काम करता रहेगा। अंगों के टूटने के बाद टिश्यू और कोशिकाएं टूटेंगी। यह प्रोसेस तब तक चलेगी जब तक सूक्ष्मतम कण यानी बहुत छोटे टुकड़े में बॉडी का पार्ट बढ़ न जाए, उसके बाद में ये सब केंद्र में पहुंचकर गायब हो जाते हैं। ताकि एक वाइट होल का भी एक खेल चलता है, यानी एक वाइट होल की थ्योरी चलती है कि इसके बाद में वाइट होल हो जाता है और वहाँ पे व्यक्ति जा सकता है। देखो, वाइट होल में जाने के लिए कहा जाता है कि वार्म होल होता है, उसके जरिए आदमी वाइट होल में चला जाता है, बट ये एक कहने वाली बात है, black hole ही अपने आप में वाइट होल बन जाता है। हालांकि मिलियंस ऑफ ईयर्स लग जाएंगे उसको black hole से वाइट होल बनने में, तब तक तो जिंदा रहने का कोई चांस नहीं। हालांकि इनकेस कोई व्यक्ति ऐसे में अगर अपने आप को जिंदा कर ले, ऐसा कोई पैराशूट वगैरह बना ले या कुछ भी ऐसा इक्विपमेंट अपने ऊपर लगा ले कि जिससे वो बच जाए, तो वो वहाँ पे जाने के बाद में क्या होगा कि उसकी एज घटेगी बढ़ेगी नहीं, क्योंकि वो टाइम की स्पीड से चलने वाली चीज़ है, तो वहाँ पे सब कुछ वैसे ही रहेगा। हालांकि बाहर के लोगों को आप नहीं दिखोगे, आप देख सकते हो बाहर के लोगों को, क्योंकि लाइट बाहर पड़ रही होगी, बट ये पॉसिबल है नहीं।